तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आप लोगों की geography का नेक्स्ट पार्ट आएगा और ये जो एक बहुत इंपॉर्टेंट जो आप लोग सेक्शन अपने एग्जाम की दृष्टि से देखेंगे, क्योंकि आपको थोड़ा सा संयम बरतना होगा एक आज की क्लास में, कल की क्लास में, क्योंकि ये टॉपिक समझने वाले हैं और जैसे ही इनको समझ जाओगे वैसे ही भूकंप, ज्वालामुखी, पर्वत, ये सारे टॉपिक आपके क्लियर हो जाएंगे, मैं आपको भरोसा दिलाता हूं। उसके बाद जब आपको जलवायु विज्ञान पढ़ाऊंगा यानी क्लाइमेटोलॉजी पढ़ाऊंगा, आपको इतनी आसानी से समझ आ जाएगा कि कहाँ बारिश होती है, कहाँ बर्फ पड़ती है, कहाँ मरुस्थल बनते हैं। ये सारी चीज़ें मेरी जिम्मेदारी है कि आप लोगों को मैं कराऊंगा। और मैंने आपसे पहले भी कह दिया, वो समय चला गया जब हम एग्जाम निकालने के लिए ही रट्टा मार स्टडी करते थे। अब हम समझेंगे और समझ के बेस पे हम एग्जाम को क्रैक करेंगे। इस धारणा के साथ अब हमको आगे बढ़ना है। अब ये अपने अंदर से प्रेशर हटा दो, क्योंकि मैं अभी भी आपको हिदायत दे रहा हूं कि आपके पास समय है, ध्यान से सुनना, फिलहाल आपके पास समय है। तीन से चार महीने ऐसी स्टडी करो, ऐसी स्टडी करो कि हर कोई आपकी तारीफ करे, यार इसको इतना ज्ञान कैसे आ गया, इसको इतना कैसे पता चल गया। क्योंकि जो पुराना ढर्रा है पढ़ने का, यानी पुराने ढर्रे का मतलब है कि उसी तरीके से कि यार आंख बंद करके रट्टा मारो, एक लाइन वन लाइनर क्वेश्चन ढूंढो, रटो, आए ना आए। कितनी अपनी आत्मा से पूछो कितने वन लाइनर क्वेश्चन आपने अपनी कॉपियों में लिखे हैं और कितने एग्जाम में आते हैं, आते ही नहीं है, क्योंकि यही गलत डायरेक्शन है। और एक बार सिर्फ समझ के आधार पर स्टडी कर लीजिए, वो जिंदगी भर काम आएगी। आज की क्लास भी, और कभी भी आपको किसी किताब से ज्यादा हेल्प लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो हम इसी तरीके से पढ़ेंगे। बाकी साइड साइड अपना वन लाइनर जो आपने नोट्स बनाया हुआ है, चाहे आप उत्तराखंड पढ़ते हैं, आप जीएस ल्यूसेंट फैक्ट पढ़ते हैं, फैक्ट अपने तरीके से, इन क्लासेस का आप लोगों के जीवन में एक संजीवनी की तरह ही काम करेगा। ये आपको एक नंबर दे, दो नंबर दे, तीन नंबर दे, उसी से आपका सिलेक्शन होगा जहां किसी का नहीं हो रहा था। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, इस प्रकार की क्लासेस मैंने आपसे पहले कहा था कि आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होंगी, साथ ही साथ आपके ज्ञान के लेवल को क्या कराएंगी, बढ़ाएंगी। सबसे पहले हम लोग आज क्या देखेंगे, भूकंपी तरंगें किस प्रकार से पृथ्वी की आंतरिक संरचना को प्रभावित करती हैं, यानी कैसे हमें ये पता चला कि जो अर्थ है उसका जो इंटरनल स्ट्रक्चर है, वो जो seismic waves होते हैं, भूकंपी तरंगें होती हैं, उससे पता चला कि किस अवस्था में है, क्या वो सॉलिड हैं या सेमी सॉलिड हैं या लिक्विड हैं या गैसेस अवस्था में, वो सब उससे पता चला, ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको दो फोर्स पढ़ाऊंगा, वो अभी आपका टॉपिक में आ जाएगा, देखना, उसी के आधार पे आप लोग समझ जाएंगे पर्वत कैसे बने, पठार कैसे बने, मैदान कैसे बने, महासागर कहाँ से आए, ज्वालामुखी कैसे होता है, भूकंप कैसे होता है। और ये ज्वालामुखी, भूकंप, ये सब जो चैप्टर हैं ये इन्हीं क्लासेस का लिंक करके आगे आपको पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं तरंग यानी वेव, ठीक है।
आप लोगों को ये जो क्लासेस हैं, ये जो क्लास है, ये आपको कैसे, ये मतलब फ्लो चार्ट में सीखनी है, ठीक है। जो तरंग होती है बच्चों, जो वेव होती है, उस पर दो काम होते हैं। वो क्या करते हैं, उसमें एक कणों का दोलन होता है, पेंडुलम जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है। तरंग की विशेषता क्या है, या तो उसमें क्या होगा, कणों का दोलन होगा यानी पेंडुलम, कणों का दोलन होगा। दूसरा, ये जो तरंग होते हैं बच्चों, ये वेव्स जो होती हैं, ये ऊर्जा का स्थानांतरण करती है, यानी ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, ठीक है, यानी ऊर्जा का स्थानांतरण, ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का स्थानांतरण, स्थानांतरण, यानी दो काम ये तरंगें करती हैं। आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ ये समझना है कि हाँ इसमें एक दोलन होता है और दूसरा इसमें क्या होता है, ऊर्जा का स्थानांतरण। कोई भी तरंग होती है, जैसे आपने सुना होगा ना प्रकाश तरंग यानी लाइट वेव या साउंड वेव, वो क्या करती है, उसमें एक तो ऊर्जा होती है, एनर्जी होती है, एक जगह से दूसरी जगह जाती है। दूसरा उसमें क्या होता है, पेंडुलम यानी दोलन होता है, ठीक है, तरंग में। अब देखना, ध्यान से सुनना, जब मैं भूकंपीय तरंगों की बात करूंगा, एक छोटा सा डायग्राम बनाना, इससे भी एक बार क्वेश्चन आया हुआ था। ये जैसे डायग्राम है, ध्यान रखना, सपोज पृथ्वी की आंतरिक संरचना ये है, जहां पर भूकंप उत्पन्न होता है, यानी जिस पॉइंट से भूकंप उत्पन्न होता है उसको बोलते हैं भूकंप मूल यानी फोकस। तो यहां सपोज भूकंप उत्पन्न हुआ, ये पॉइंट कहलाया भूकंप मूल, यानी भूकंप मूल यानी फोकस, इसको क्या बोला गया, फोकस, ठीक है। यानी जहां पर भूकंप उत्पन्न होता है उसको बोला जाता है भूकंप मूल। और जहां पर सबसे पहले इसका पता चलता है, जिस पॉइंट पे सपोज यहां पता चला, उसको क्या बोलते हैं, एपिसेंटर। एपिसेंटर मतलब अधिकेंद्र, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछेगा, भूकंप जहां पर सबसे पहले पता चलता है कि कहां पर भूकंप मतलब आपका महसूस किया गया, उसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एपिसेंटर, लिख देना है आप लोग, ठीक है, EPI centre जो भी है, एपिसेंटर। तो अधिकेंद्र होता है जहां भूकंप सबसे पहले महसूस किया जाता है और जिस पॉइंट पे भूकंप सबसे पहले आता है उसको बोला जाता है भूकंप मूल यानी फोकस। ये वन लाइनर के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो जब हम भूकंप के बारे में स्टडी करते हैं तो वो तो बात का बात है कि मतलब भूकंप जो है हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हम तरंगों के बारे में देखते हैं। तो ध्यान से सुनना, भूकंप में तीन प्रकार की तरंगें काम करती हैं। तो तीन तरंग मतलब पी तरंग, एस तरंग और एल तरंग। उससे भी वन लाइनर क्वेश्चन आता है, अभी आपको बताता हूं। तो इतना आप लोगों ने नोट किया होगा तो आप भूकंप मूल के ब्रैकेट में आप लोग खुद लिख सकते हैं जहां पर भूकंप उत्पन्न होता है, और अधिकेंद्र के ब्रैकेट में आप खुद ही लिख सकते हैं जहां इसका प्रभाव सबसे पहले पहुंचता है वो अधिकेंद्र कहलाता है, यानी एपिसेंटर कहलाता है। ध्यान से सुनना, ठीक है। अब देखिए तरंगों के बारे में, क्योंकि भूकंप तरंगे हैं तो आपको मैं थोड़ा सा तरंगे बताता हूं। सपोज ये तरंग की डायरेक्शन है, वेव की डायरेक्शन, ठीक है, ये तो अगर कोई तरंग इस वेव की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर जा रही है, ऐसे इस प्रकार से अगर कोई तरंग चल रही, देखा होगा ना आपने कभी टीवी वगैरह में या जो सिस्टम होता है उसमें जैसे किसी के स्वास्थ्य से संबंधित या कोई अदर चीज होती है, इस टाइप की तरंगें दिखाई होती हैं। यानी इसका ये मतलब है कि ये ट्रांसवर्स वेव है, यानी अनुप्रस्थ तरंग उसको हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश वाले लिख लेना ट्रांसवर्स वेव।
अनुप्रस्थ तरंग, इंग्लिश वाले लिख लेना ट्रांसवर्स वेव, ठीक है। ये होती है अनुप्रस्थ तरंग। इसका ये मतलब है तरंग की जो दिशा है, यानी जिस डायरेक्शन में तरंग जा रही, वेव जा रही है, कणों का जो दोलन होगा उसके परपेंडिकुलर होगा, यानी लंबवत। तो इसमें लिख लो दोलन जो होगा तरंग की दिशा के लंबवत होगा। तो क्या लिखोगे, दोलन तरंग की दिशा के लंबवत, दोलन तरंग की दिशा के लंबवत, तरंग की दिशा के लंबवत, ठीक है, के लंबवत होगा। ये होता है अनुप्रस्थ तरंग। दूसरा, ये जो अनुप्रस्थ तरंग होती है ये लगभग लगभग अपने आप में किस प्रकार की होती है, मैं अभी इस पे पॉइंट पे आऊंगा। तो जैसे आपने अनुप्रस्थ तरंग दोलन की दिशा के लंबवत लिखा, इसी प्रकार एक दूसरी तरंग होती है उसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव, यानी अनुदैर्ध्य तरंग, ठीक है। अनुदैर्ध्य तरंग की ये विशेषता होती है, इसमें कणों का जो दोलन होता है वो तरंग की दिशा के पैरेलल होता है, ये समानांतर। ये देखो जैसे तरंग की दिशा है ना, इसी के पैरेलल वो चल रही है, क्या कण चल रहे हैं, दोलन इसी के पैरेलल हो रहा है, ये इस प्रकार से। आपको ये मैं कैसे लिंक करता हूं अभी देखना, अभी सिर्फ समझा रहा हूं, ठीक है। इसको बोला गया लॉन्गिट्यूडनल यानी अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य तरंग। तो इसमें क्या होगा, ब्रैकेट में इसमें लिख सकते हो आप लोग, जैसे इसका पॉइंट लिखा, इसमें लिखोगे दोलन तरंग की दिशा के समानांतर यानी पैरेलल, दोलन तरंग की दिशा के पैरेलल, तरंग की दिशा यानी डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में है, के समानांतर यानी पैरेलल, समानांतर, ठीक है। ये हो गया आप लोगों का तरंग की दिशा के समानांतर। तो अब आप कहोगे सर एक चीज बताओ, हम तो ये क्या पढ़ा रहे हो, मतलब हम तो ग्रुप सी के छात्र हैं, हमने तो कभी ये चीजें नहीं पढ़ी, हम तो वही पढ़ते आए हैं कि मौलाराम की जननी कहाँ थी, मौलाराम ने कौन सी पुस्तक लिखी, और सर हम इसको इतना रट के जाते हैं कि पेपर फिर भी नहीं निकल रहा। बच्चों क्यों निकलेगा, कभी कॉन्सेप्ट पढ़े ही नहीं है। एक बार एक बार एक साल की मेहनत, छह महीने की मेहनत करके दिखाओ, तो वो फैक्ट तो अपनी जगह है, जो आठ दस नंबर जो हिलाते हैं आप लोगों को, जिसके कारण सबका सिलेक्शन बेड़ा गर्क हो जाता है, वही आपको पास होगा इस बार। तो अब आप कहोगे इसका क्या लिंक है, आपने इतना समझा, इतना समझने के बाद तुरंत हेडिंग डाल ली भूकंपी तरंग। अभी भूकंप नहीं पढ़ा रखा है, ये भूकंपी तरंग इसलिए आया क्योंकि मैंने पृथ्वी की आंतरिक संरचना की स्टडी करवाई थी, तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि वो किस कंडीशन में है, ठीक है। भूकंपी तरंग यानी सिस्मिक वेव, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे इंग्लिश में, सिस्मिक वेव, ठीक है, भूकंपी तरंग, सिस्मिक वेव। ये जो बच्चों भूकंपी तरंग होती है तीन प्रकार की होती है, और इससे जो आता है वन लाइनर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। पहला जो होता है उसको बोलते हैं बच्चों पी तरंग, यानी पी तरंग, यानी इसको प्राथमिक भी बोलते हैं, ठीक है, ब्रैकेट में लिख दो प्राइमरी यानी प्राथमिक, तरंग। दूसरा होता है एस तरंग, सेकेंडरी एस तरंग, ठीक है, यानी सेकेंडरी जो होता है एस तरंग होते हैं, यानी इसको द्वितीयक तरंग बोलते हैं, इंग्लिश में लिख, ब्रैकेट में लिख लीजिए सेकेंडरी, द्वितीयक। और तीसरी जो बच्चों तरंग होती है वो होती है एल तरंग, यानी एल तरंग का मतलब इसको बोलते हैं सतही तरंग। क्या बोलते हैं इसको? सतही तरंग। क्या बोलते हैं इसको? सतही तरंग, ठीक है, यानी एल तरंग का मतलब सतही तरंग। तो ध्यान से रखना, अगर आपसे कभी पेपर में क्वेश्चन पूछता है कि भूकंपीय तरंगें कितने प्रकार की होती है, भूकंपीय तरंगें तीन प्रकार की होती हैं। एक को बोला जाता है एल तर, पी तरंग, एक को बोला जाता है एस तरंग और एक को बोला जाता है अपने आप में एल तरंग। तो पी, एस और एल ये तीन प्रकार की आपको यहाँ क्या देखने को मिलती है, तरंगें देखने को मिलती है, यानी प्राथमिक, द्वितीयक और एल तरंग यानी सतही तरंग। ये जो प्राथमिक तरंग होती है ये अपने आप में बच्चों अनुदैर्ध्य तरंग होती है, यानी जो अभी मैंने आपको बताया ना अनुदैर्ध्य यानी लॉन्गिट्यूडनल। तो इसका क्या मतलब है, तरंग की दिशा या दोलन जो होगा वो मतलब कणों का वो उसके पैरेलल होगा। ब्रैकेट में इस प्रकार से दिखा दो, यानी ये ये डायरेक्शन है तो इस प्रकार से तरंगें चलेंगी इस प्रकार से, ये इसीलिए मैंने कहा, ठीक है, ये उस टाइम पे। अब आप कहोगे सर इससे क्या क्वेश्चन बनता है वन नाइन, थोड़ा सा वेट करना, अभी समझाता हूं, ठीक है, जस्ट वेट करो। और ये जो तरंग होती है ध्वनि तरंग के समान होती है, ध्वनि तरंग यानी साउंड वेव वेव की तरह, ध्वनि तरंग के समान। अभी वेट करना, ठीक है, क्वेश्चन क्या आता है मैं आपको बताता हूं, फिक्र मत करा करो, ज्यादा बर्डन नहीं दूंगा आप लोगों को। ये भी ध्वनि तरंग के समान होती है। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसका तीव्रता सबसे कम होती है, इसको स्टार कर देना, तीव्रता सबसे कम यानी इसकी जो इंटेंसिटी होती है सबसे कम, इंटेंसिटी बोलते हैं तीव्रता को। अब आपको बताता हूं, अगर आपके मतलब मुंह पे कोई थप्पड़ मारे, अगर यूं करे तो कम थप्पड़, जोर से खींच के मारे तो ज्यादा इंटेंसिटी यानी ज्यादा आपका झन्नाहट होगी, उस प्रकार से कह रहा हूं। यानी इसकी तीव्रता कम है तो अगर ये कहीं पे टकराएगी तो ज्यादा बहुत प्रभाव नहीं पड़ेगा, बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होने वाला है, ठीक है, क्योंकि इसकी इंटेंसिटी क्या है सबसे ज्यादा कम है। और अगला, इसका गति जो होती है वो सर्वाधिक होती है। अब आप कहोगे सर ये कैसे कॉन्ट्राडिक्शन है, गति सर्वाधिक, क्या लिखोगे, गति सर्वाधिक, स्पीड सबसे ज्यादा है। अब स्पीड इसलिए सबसे ज्यादा है क्योंकि ये तरंगे हर मीडियम में चल सकते हैं, ठोस, तरल, गैसेस अवस्था में, लेकिन इसका जो है इंटेंसिटी सबसे कम रहती है। बहुत तेज चला गया लेकिन इंटेंसिटी नहीं, जान ही नहीं है, और तेज चलने से भी क्या मतलब, ठीक है, गति इसकी सबसे कम होती है, गति सर्वाधिक होती है, इंटेंसिटी सबसे कम होती है। इस पॉइंट को स्टार करना, ठीक है, तीव्रता सबसे कम वाला। और लास्ट पॉइंट इसमें लिखना, प्लेटें, प्लेटों को सिकुड़ाएगा और फैलाएगा, यानी इस पॉइंट को लिखना, प्लेट सिकुड़ती और फैलती हैं, सिकुड़ती व फैलती हैं, प्लेट सिकुड़ती व फैलती। अब आप कहोगे सर ये क्या बात हुई? ये बात हुई, सबसे पहले ध्यान देना, मैंने आपको लिथोस्फीयर पढ़ाया था, शायद आपको लास्ट क्लास में याद होगा, स्थल मंडल कहा था। तो वहां पर एक पॉइंट लिख लेना, स्थल मंडल के बड़े भूखंड को प्लेट कहते हैं। स्थल मंडल के बड़े भूखंड को प्लेट कहते हैं, बड़े भूखंड को प्लेट कहते हैं, ठीक है। यानी आपने सुना होगा पृथ्वी के अंदर प्लेट होती हैं, तो वो जो लिथोस्फीयर मैंने आपको पहला पढ़ाया था उसका बहुत बड़ा हिस्सा ही अपने आप में क्या कहलाता है, प्लेट कहलाता है, ठीक है। तो एस तरंगों के बारे में जब आपने ये लिखा और ये लिखते ही आप लोगों को अभी कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा कि क्या है। दूसरा लिखना है आपको द्वितीयक तरंगे यानी एस तरंगे। ये जो तरंग होती है अनुदैर्ध्य थी तो यह अनुप्रस्थ होती है, यानी ट्रांसवर्स वेव होती है, जो कि प्रकाश तरंग के समान होती है। इसमें लिखो अनुप्रस्थ तरंग, अभी बताता हूं, ठीक है, क्वेश्चन क्या आएगा। दूसरा प्रकाश तरंग, वो ध्वनि तरंग के समान था तो ये प्रकाश तरंग के समान, ठीक है, प्रकाश तरंग के समान। यानी इसका क्या मतलब अनुप्रस्थ, जो कणों का दोलन होगा दिशा के इस प्रकार से होगा, इस, इस प्रकार से चलेगा, ठीक है। और तीसरा आपने इसके अंदर पॉइंट लिखना है कि तीव्रता P से अधिक और प्लेटों को ये तोड़ देगा, ठीक है। ध्यान रखना तीव्रता यानी इंटेंसिटी जो होगी इसकी P से अधिक होगी, यानी प्राइमरी से अधिक, P से अधिक। और अगला पॉइंट लिखना आपको तीव्रता के बाद गति जो स्पीड होगी P से कम होगी, ठीक है, गति P से कम होगी और तीव्रता P से अधिक। और लास्ट पॉइंट लिखना प्लेटों को तोड़ देगा, अभी समझाता हूं आपको, प्लेटों को तोड़ देगा, इतना पॉइंट लिखना है, ठीक है। इसके बाद लास्ट आता है आपका एल तरंग, जिसको सतही तरंग कहते हैं। ये दोनों प्रकार के हो सकते हैं, ये भी हो सकती है, ये भी, यानी ये ट्रांसवर्स भी हो सकती है, ये लॉन्गिट्यूडनल। तो देखो अनुप्रस्थ प्लस अनुदैर्ध्य दोनों हो सकती हैं, अनुप्रस्थ प्लस अनुदैर्ध्य दोनों हो सकती हैं, ठीक है। ये ध्यान रखना, अनुप्रस्थ तथा अनुदैर्ध्य दोनों तरह प्रकार की तरंगा हो सकती है। दूसरा तीव्रता सबसे अधिक होती है, ध्यान रखना इसकी इंटेंसिटी सबसे ज्यादा होती है, इसीलिए सबसे ज्यादा नुकसान भूकंपी तरंगों में अगर कोई करता है वो एल, एल तरंग करता है। तीव्रता सर्वाधिक लिखना है, ठीक है, तीव्रता सर्वाधिक लिखना। इसके बाद जो अगला पॉइंट आपने तीव्रता के बाद लिखना है वो लिखना है प्रकाश व ध्वनि तरंग के समान। क्या लिखोगे? प्रकाश प्लस ध्वनि तरंग के समान, क्योंकि ये दोनों हैं ध्वनि तरंग के समान होती है, ठीक है, प्रकाश और ध्वनि तरंग के समान। और लास्ट लिखना गति सबसे कम, यानी स्पीड जो होगी सबसे कम होगी, गति सबसे कम, यानी इन तीनों में सबसे कम, सबसे कम होगी। इतना आपने सबसे पहले लिखना है। अब देखो बच्चों क्वेश्चन क्या पूछता है, सिस्मिक वेव कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की, प्राइमरी, सेकेंडरी और सरफेस, यानी एल तरंगे, ठीक है, सतही तरंग। दूसरा, कौन सी सिस्मिक वेव अनुदैर्ध्य तरंग की तरह होती है? कौन सी होती है? पी तरंग। कौन सी सिस्मिक वेव अनुप्रस्थ तरंग की होती है, यानी कौन सी भूकंपी तरंग अनुप्रस्थ की तरह होती है? एस तरंग। कौन सी भूकंपी तरंग अनुप्रस्थ व अनुदैर्ध्य दोनों प्रकार की हो सकती है? एल तरंग। कौन सी भूकंपी तरंग ध्वनि तरंग के समान व्यवहार करती है? पी तरंग। कौन सी ध्वनि भूकंपी तरंग प्रकाश तरंग के समान काम करती है? एस तरंग। कौन सी भूकंपी तरंग की जो है प्रकाश और ध्वनि दोनों की तरह काम करती है? एल तरंग। तीसरा क्वेश्चन, इनमें से कौन सी भूकंपी तरंग की इंटेंसिटी सबसे कम होती है, यानी इसकी जो इंटेंसिटी है वो सबसे कम, सबसे न्यूनतम होती है, वो होती है अपने आप में किसकी? पी तरंग की। किस भूकंपी तरंग की इंटेंसिटी सर्वाधिक होती है? वो होती है अपने आप में एल तरंग की। मोस्ट इंपोर्टेंट रखना, ठीक है। इसके अलावा कौन सी पी तरंग एस, ये तो नॉर्मल है, पी से अधिक। इसके बाद कौन सी भूकंपी तरंग की गति सर्वाधिक होती है, स्पीड, तो वह है पी तरंग। किस भूकंपी तरंग की गति सबसे कम होती है? वो है एल तरंग। कौन सी भूकंपी तरंग सतह पे चलती है? मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, एल तरंग को सबसे ज्यादा ये सतह पे चलती है। अब देखना, ये होती है सर्वाधिक नुकसान करने वाली, यानी पृथ्वी पर सर्वाधिक नुकसान अगर कोई करता है तो वह है कौन सी? एल तरंग। तो ध्यान रखना, सर्वाधिक नुकसान करने वाली जो तरंग होगी वो एल तरंग होगी। ये क्या कर देगी? तोड़ मरोड़ देगी, इसको ध्यान रखना। यही क्या करता है? सर्वाधिक नुकसान करता है, क्योंकि इसकी जो इंटेंसिटी है यानी तीव्रता है, क्योंकि ये सतह पे चलती है, इसीलिए इसकी इंटेंसिटी क्या होगी? सबसे ज्यादा रहती है, और सर्वाधिक क्या करती है? नुकसान पहुंचाने का अपने आप में क्या करती है? कार्य करती है। अब आप कहोगे सर एक चीज समझ नहीं आई, कैसे मतलब ये नुकसान कर रही है, क्या होगा, इसको आप लोग आप समझा दीजिए। मैं आपको धीरे से आते हुए समझाता हूं, ठीक है। आप ये तीनों तरंगों को समझ गए होंगे, पी तरंग, एस तरंग और एल तरंग होती है, ये किस प्रकार से होती है, सब सिस्मिक वेव है, ठीक है, भूकंपी तरंग है। अब आता है प्लेटें सिकुड़ती व फैलती हैं। मैंने आपसे क्या कहा, पृथ्वी के आंतरिक संरचना में जहां मैंने आपको लिथोस्फीयर स्थल मंडल पढ़ाया था, वो क्या था अपने आप में, उसका एक खंड, एक टुकड़ा अपने आप में प्लेट कहलाता है। और पृथ्वी की आंतरिक संरचना में ऐसे हजारों प्लेटें होंगी। अब वो क्या कर देगा, ये वाली जो तरंग है, क्योंकि ये कैसी हैं बताओ, अनुदैर्ध्य हैं, ठीक है। अनुदैर्ध्य तरंग का मतलब अगर पृथ्वी के अंदर प्लेटें हैं तो ये प्लेटों को इस प्रकार से थोड़ा इधर करेगा, इधर करेगा, इस प्रकार से, यानी तरंगें ऐसे चल रही, इस प्रकार से चल रही है, सिकुड़ेगा फिर पास आएगा, ऐसे इस प्रकार से होंगे। प्लेटें क्या करेंगी, उसको प्लेटों को सिकुड़ने और फैलाने का ये काम करते हैं, क्योंकि जो प्लेटों का मूवमेंट होता है वो ये तरंग जो है वो पी तरंग इसी प्रकार से चलती है और प्लेटों में क्या करती है, सिकुड़न पैदा करती है और उसको फैलाने का काम करती है। तो बहुत ज्यादा प्लेटों को इससे नुकसान नहीं होता क्योंकि तीव्रता इसकी सबसे कम है। अब बताओ प्लेटें यूं जा रही हैं, तरंग भी उसी तरंग की दिशा भी उसी प्रकार से लगभग है और वो हल्की सी इस प्रकार से कर रहे हैं, तो प्लेटों को ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाते, इंटेंसिटी ही नहीं है उस पर, ठीक है।
अब ये क्या करेगी दूसरी वाली, ये इस प्रकार से चलेगी। सपोज प्लेट की डायरेक्शन में इसको इरेज करता हूं, ठीक है, देखो मैं इसको मिटाता हूं तीनों को, आपको मैं समझाता हूं इसको बहुत अच्छे से। जब आप ये चीज समझोगे तभी आप लोगों को भूकंप वगैरह समझ में आएगा, ठीक। जैसे देखिए सपोज प्लेट की डायरेक्शन है, प्लेट चल रही है इस प्रकार से, इस प्रकार से पृथ्वी के अंदर प्लेटें होंगी, वो मूवमेंट कर रही हैं, इस डायरेक्शन में कर रहे हैं या इधर को कर रहे हैं, जैसे भी कर रहे हैं। अब जो एल तरंगे हैं, एल तरंग मैंने क्या कहा, जैसे तरंग ये है, वेव ये है, वो इस प्रकार से चलते हैं, ये ये इस प्रकार से। खुद ही बताओ इस प्रकार से चलेंगी तो प्लेटों को नुकसान होगा नहीं होगा? बिल्कुल होगा। एक तो उसकी इंटेंसिटी पी से ज्यादा है, ज्यादा तेजी से टकराएंगी, टकराएंगी तो प्लेटों को तोड़ सकती हैं, तोड़ेंगी तो आपकी अर्थ जो है इस प्रकार से हिलने लगेगा, ठीक है, यानी प्लेटों पे नुकसान पहुंचाएगा। और तीसरा जो होता है सतही तरंग है, वो क्या करता है, सर्वाधिक नुकसान करता है, क्योंकि वो आंतरिक भाग में चलता ही नहीं है, वो तो सिर्फ सरफेस में है, पृथ्वी के ऊपर ऊपर ही भाग में है, तो वो सर्वाधिक नुकसान करता है, ध्यान रखना इसको, ठीक है। अब आता है मेन चीज, सर इसको समझें कैसे। देखिए अब जाके हमने एक चीज पकड़ी, वो पकड़ी सिस्मोग्राफ। ये है सिस्मोग्राफ, देखो ये ये इस प्रकार से ये इस डायग्राम को बनाओ और ये है आपका सिस्मोग्राफ। इसी को बोला जाता है कि आपका सिस्मोग्राफ। तो कभी भी क्वेश्चन आता है भूकंपी तरंगों की तीव्रता किसमें नापते हैं, वो नापते हैं अपने आप में सिस्मोग्राफ में, ठीक है। भूकंपी तरंगों की तरंग किसमें नापते हैं, सिस्मोग्राफ। ये डायग्राम जल्दी बना लो, बनाओ इसको, दो इसको सिस्मोग्राफ, ठीक है। और ब्रैकेट में लिखो भूकंपी तरंगों की तीव्रता मापने वाला यंत्र, भूकंपी तरंगों की तीव्रता, भूकंपी तरंगों की तीव्रता किससे मापी जाती है अपने आप में सिस्मोग्राफ। अब ध्यान से ध्यान देना कि मैं आपको अभी फिलहाल भूकंप नहीं पढ़ा रहा हूं। भूकंप कब पढ़ोगे? जब मैं आपको अंतर्जात बल, जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो टर्मिनोलॉजी से परेशान हो रहे हैं, अंतर्जात बल का क्या कहेंगे मैं बताऊंगा आपको, बहिर्जात बल क्या होता है मैं बताऊंगा आपको, पटल विरूपण संचलन क्या होता है मैं बताऊंगा आपको, इसके अलावा महाद्वीपीय संचलन क्या होता है मैं आपको इंग्लिश में भी बताऊंगा, हिंदी में बताऊंगा। इन्हीं से आपको ये पता चलेगा कैसे पर्वत पठार बने, कैसे भूकंप, ज्वालामुखी और भूस्खलन यानी जो आप अपने आप में ये चीजें होती हैं किस प्रकार से प्रभावित करती हैं। दो क्लासेज जो कल और परसों की होंगी, या हो सकता है कि मैं कोशिश करूंगा कल की ही क्लास, हाँ चलो मैं कोशिश करूंगा थोड़ा लेंदी वीडियो बना दूंगा। कल आपकी एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो आएगी जिसके बाद आप कंप्लीटली इस प्रोसेस को समझ जाओगे कि भूकंप, ज्वालामुखी, ये सब चीजें क्या हो रही हैं, कैसे हो रही हैं। लेकिन कल की क्लास तो मस्त है आपके लिए देखने के लिए, कॉन्सेप्ट बेस्ड है। उस क्लास को लिंक करने के बाद आप बहुत आसानी से कई चीजें, मोड़दार पर्वत कैसे बनते हैं, ब्लॉक पर्वत क्या होते हैं, गैब्रियल क्या होता है, होस्ट क्या होता है, ये क्वेश्चन आते हैं ग्रुप सी लेवल में भी, ठीक है। आप लोग अपने लूसेंट वगैरह में ही देखना, कई चीजें होंगी, कौन सा ब्लॉक पर्वत का एग्जाम्पल है, कौन सा मोड़दार पर्वत है, मोड़दार पर्वतों का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है, ब्लॉक पर्वतों का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है, भ्रंश घाटी कैसे बनती है, सब मेरे ऊपर छोड़ दो, मैं बताऊंगा। लेकिन पेशेंस का लेवल आप भी ध्यान रखो।
अब कई लोग विचलित हो रहे होंगे, फैक्ट नहीं मिल रहे हैं सर, हमें फैक्ट नहीं दे पा रहे हैं। फैक्ट नहीं होते हैं बच्चों, ये चीजें कॉन्सेप्ट बेस्ड होती हैं। जब इसमें कमांड हो जाएगी, फैक्ट तो कुछ भी नहीं है, फैक्ट तो सिर्फ मक्खन लगाने का काम करते हैं। आप इसी समझ के आधार पे अपना एग्जाम क्लियर करोगे, मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ। साइड में अपने तरीके से ल्यूसेंट वगैरह की टिक मार्किंग करते रहिए, बाकी कुछ नहीं करना है, बड़े से बड़े एग्जाम आप लोग निकालोगे, ठीक है। देखो ये है सिस्मोग्राफ, भूकंपीय तरंगों की तीव्रता नापते हैं। ये अपने आप में जिसकी सबसे कम इंटेंसिटी है ये अपने आप में पी तरंग है, ठीक है। उससे ज्यादा इंटेंसिटी वाली ये है अपने आप में एस तरंग, यहां लिख देता हूं, ठीक है, ये है अपने आप में एस तरंग। और जो उससे तीव्र इंटेंसिटी वाली है ये सतही तरंग एल तरंग है, ठीक है। अब क्वेश्चन आपसे पूछेगा कौन सी तरंग सतही तरंग भी कहलाती है, वो है एल तरंग। इसी से आप में हम भूकंपीय तरंगों की तीव्रता को मापते हैं, ठीक है। ये आपके समझ आ गया होगा। और ये जो एल तरंग है ये कैसे सतह पे चलते हैं मैं आपको बताता हूं। देखिए मैंने आपको एक डायग्राम पढ़ाया था परसों, अगर आपको लास्ट क्लास ध्यान होगी, पृथ्वी की आंतरिक संरचना याद होगा आपको, ठीक है। और उसके लिए हमने जो बार बार डायग्राम बनाया था, हमने कुछ यूं किया था, एक डायग्राम आपका याद होगा आपको, ये बनाया था। ये मैंने कहा था क्रस्ट, ये मेंटल और ये कोर की अवस्था कही थी, कही थी। एक ऐसा ही एक डायग्राम और बनाता हूं, देखिए ये है सपोज पृथ्वी की आंतरिक संरचना इस प्रकार से, ठीक है। फिर एक थोड़ा सा और गोला बना लेते हैं, अब मुझसे तो गोला भी नहीं बन पाता ना, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ, ठीक है, क्या पता कभी कभी तो गोला एग्जैक्ट बन जाता है थोड़ा, फिर भी जैसा भी एडजस्ट तो आप करते ही हैं, बचपन से करते आए हो। तो देखो सपोज ये पृथ्वी की आंतरिक संरचना है। अब मैंने आपसे क्या कहा, ध्यान से सुनना, मैंने कहा था इसका जो घनत्व है यानी डेंसिटी है वो अंदर की ओर जाने पे बढ़ती है, यानी तो आप लोग यहां लिख लो, एक डाउनवर्ड एरो कर लो, डी मतलब डेंसिटी नीचे की ओर जाने पे बढ़ रही है, ठीक है। यानी जैसे जैसे आप क्रस्ट, मेंटल और कोर की ओर जाओगे घनत्व क्या होता है अपने आप में बढ़ता है, इसका आप, आप लोग समझ लेना। और ये भी याद रखना भूकंपी तरंगों की जो गति होती है यानी स्पीड ऑफ सिस्मिक वेव, यहां पे लिख लो भूकंपी तरंगों की गति की गति ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है डी के घनत्व के, यानी जैसे जिस चीज का घनत्व जितना ज्यादा होगा भूकंपी तरंगों की गति उतनी ज्यादा होती है। ध्यान से सुनना, यानी जिस चीज का घनत्व जितना ज्यादा होगा भूकंपी वेव भी उतनी तेजी से उसमें क्या करेंगी, ट्रेवल करेंगी। तो इसका सीधा सीधा मतलब है अगर भूकंपी तरंगें यूं गई, ऐसे भेजी गई उनको, तो डी बढ़ रहा है तो स्पीड भी बढ़ेगी ही बढ़ेगी। अब मेन चीज आती है, सर आपने ये कहा था कि ये ठोस अवस्था में है, ये थोड़ा सा इधर मतलब यहां तक कहीं ठोस होगा, ठीक है, पूरा मेंटल ठोस नहीं, फिर थोड़ा सा तरल टाइप का होगा, फिर ये जमी हुई अवस्था में है, इस टाइप का कुछ ऐसा बताया था आपने। लेकिन ये होता कैसे है, मेन चीज ये आता है। देखो ये पता करने का मैंने सबसे बढ़िया तरीका बताया था, भूकंपी तरंगों के आधार पर इसका अध्ययन किया गया और इसी के आधार पर इसका हमें क्या चलता है, पता चलता है। अब होता क्या है बच्चों, देखो जैसे ही भूकंपी तरंगें भेजी गई, एल तरंगों ने तो अपना प्रभाव दिखा दिया, वो सिर्फ सतह पे चली, ठीक है, क्योंकि ये पृथ्वी की सतह है तो ये एल तरंग मान के चलो, ये अंदर गई नहीं, ये एल तरंग है, ये सिर्फ सतह पे चलती हैं और सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाती है जो है वो है एल तरंग है। सपोज ये एल तरंग है, कौन सी वेव है? एल तरंग, एल तरंग ये क्या करती हैं, सिर्फ सतह पे चलते हैं, इसीलिए इसको सतही वेव कहा गया, यानी सतही से, और सबसे ज्यादा नुकसान यही करती है। अब हमने क्या किया, हमने यहां से तरंगों को भेजना शुरू किया, ठीक है, यानी तरंग गई तो यूं गई पी तरंग, ये आई थी पी, ये आई थी एस तरंग, ठीक है, तीन होते हैं, पी तरंग, एस तरंग, इस प्रकार से आई। अब ये देखा गया ये तो सीधी जा ही नहीं रही है, सब परेशान हो गए भी क्या हो गया, ये तो वक्राकार यानी घूमने लग गई अंदर जाके, यानी अगर भेज रहे तो ऐसी जानी चाहिए ना, लेकिन ये क्या कर गई, वक्राकार मार्ग में चलेगी। तो इससे ये पता चला जैसे ही वक्राकार हुई, यानी इनने अपना पाथ बदल के राउंड करके इस प्रकार से जैसे जानी चाहिए थी यूं, लेकिन गई कैसे, यूं चली गई, यूं एक घूम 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 के। इससे ये डिसीजन निकाला गया कि जो पृथ्वी की इंटरनल स्ट्रक्चर है, आंतरिक संरचना है, वहां जो पदार्थ है उनके रासायनिक गुणधर्म भिन्न भिन्न हैं। रासायनिक गुणधर्म मतलब वहां जो केमिकल मिलते हैं यानी जो पदार्थ मिलते हैं वो हर सतह पे अलग मिलते हैं, चाहे सियाल पे हो, सीमा पे हो या निफे पे हो, या कोई अदर प्रकार का क्या होता है वहां स्ट्रक्चर होता है। तो इससे ये निकाला गया निष्कर्ष कि क्योंकि भूकंपी तरंगें हैं, भूकंपी तरंगों के मार्ग का वक्राकार होने का मतलब है, वक्राकार मतलब एक प्रकार का सर्कुलर तरीके से आप लोग कहिए, इसका ये मतलब है पृथ्वी की आंतरिक संरचना का जो रासायनिक स्ट्रक्चर, केमिकल स्ट्रक्चर है वो सेम नहीं है, वो डिफरेंट है। क्योंकि अगर सेम होता यानी मतलब एक जैसा होता या समान होता तो एक ही में चलती। अब भूकंपी तरंगों ने अपना पाथ बदल दिया, इसका मतलब है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना की रासायनिक जो स्ट्रक्चर है, केमिकल जो स्ट्रक्चर है वो डिफरेंट है। वो किस आधार पे हमने निष्कर्ष निकाला, क्योंकि भूकंपी तरंगों का जो मार्ग है वो वक्राकार हो गया। ध्यान से सुनना, इतना ही समझाऊंगा, ठीक है। तो एक पॉइंट लिखना, भूकंपी तरंगों का वक्राकार मार्ग, भूकंपी तरंग का वक्राकार मार्ग, ये क्या बताता है अपने आप में कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना, पृथ्वी की आंतरिक, पृथ्वी की आंतरिक भाग में रासायनिक संरचना का विभिन्न होना, रासायनिक संरचना का का भिन्न होना, यानी इससे यह पता चल गया कि पृथ्वी की जो इंटरनल स्ट्रक्चर है उसका जो केमिकल स्ट्रक्चर है आंतरिक भाग में वो अलग-अलग है, इसीलिए भूकंपी तरंगों ने अपना जो पाथ है वो इस प्रकार से क्या किया, चेंज किया। एक चीज तो अपना पता चल गया।
दूसरी बात आती थी कि जो पी तरंगे हैं, पी तरंगों ने तो क्या किया, अपना वो तीनों जगह चली गई, यानी पी तरंगों को जब देखा गया, यानी आपके स्टार्टिंग से एंड तक, मैंने आपको गुटेनबर्ग तक भी बताया था, लेहमन भी बताया था, मैंने आपको बताया होगा डिसकंटिन्यूटी, ध्यान रखो उसको, ठीक है। तो जैसे गुटेनबर्ग यहां था, तो आप जब तरंगों को भेजा गया तो ये देखा गया कि जब गुटेनबर्ग तक है, पी तरंग भी है और एस तरंग भी, एल का तो नहीं है, एल तो सरफेस में रहती है, एल का कोई दिक्कत नहीं। तो सपोज ये गुटेनबर्ग है यहां पर, ये वाला पोर्शन, तो तरंगे आई इस प्रकार से चल रही थी, इस प्रकार से चल रही थी, तो यहां आते आते क्या हुआ, गुटेनबर्ग तक पहुंचते पहुंचते एस तरंग गायब होगी। अब मैंने आपसे क्या कहा, ध्यान से सुनना, पी तरंग तीनों मीडियम में चल सकती है। एक पॉइंट लिखो, पी तरंग की एक विशेषता यह है कि जो प्राइमरी वाली है पी तरंग, वो क्या कर सकती है, ठोस, तरल और गैस तीनों में चल सकती है। पी तरंग ठोस में, सॉलिड में, तरल में और गैसियस मीडियम में चल सकती है, ध्यान से सुनना, ठीक है, तीनों में चल सकती है पी तरंग। जबकि जो आपकी एस तरंग होती है यानी सेकेंडरी वाली है, वो केवल ठोस में चलती है, केवल ठोस में चलती है, ध्यान से सुनना, ठीक है, केवल ठोस में चलती है, कौन सी, एस तरंग। अब देखिए, ये मैंने आपको लास्ट क्लास में क्या बताया था, गुटेनबर्ग, गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी, अशांतता, जो कि अपने आप में यहां पे कौन सा था, मेंटल, मेंटल और किसको अलग करते हैं, क्रोड को। तो ये देखा गया बच्चों, जैसे ही गुटेनबर्ग तक पहुंचे वहां पर तो एस और पी दोनों थे, लेकिन गुटेनबर्ग पहुंचते पहुंचते एस तरंग गायब हो गई, यानी गुटेनबर्ग से आगे आते एस तरंग गायब होगी, और एस तरंग कहां केवल चल सकती है, ठोस में। तो इससे यह निष्कर्ष निकाला गया कि गुटेनबर्ग तक यानी क्रस्ट और मेंटल किस अवस्था में होंगे, ठोस अवस्था में होंगे, ये इससे निष्कर्ष निकाला, क्योंकि seismic waves से ये पता चल गया जो आपका एस तरंग है वो गुटेनबर्ग से गायब होगी। तो केवल ठोस ब्रैकेट में लिखो गुटेनबर्ग से गायब, गुटेन, आपको इतना ही लिखना है, ठीक है, वर्ग से गायब होगी। इसका ये मतलब चल, पता चला कि जो यहां तक का पोर्शन है ये किस अवस्था में है, ठोस अवस्था में, जबकि पी तरंग तो दिख ही रही थी। अब गुटेनबर्ग से जैसे ही आगे को ओर बढ़े, आगे की ओर बढ़ने का यह मतलब हुआ जब हम थोड़ा सा और आगे पहुंचे तो इससे यह पता चला कि जो बाह्य कोर है यानी एक्सटर्नल कोर, ये वाला पोर्शन जो यहां तक लेहमन वाला जो मैंने बताया था ना, ये वाला पोर्शन, बाह्य कोर पे क्या था, जो एस तरंग है वो तो गायब थी, लेकिन पी की गति क्या होगी, कम होगी, यानी पी की गति अपने आप में क्या होगी, कम होगी। तो एक पॉइंट लिखो, पी की गति आपको देखो बाह्य कोर सपोज यहां है, ठीक है, ये वाला पोर्शन, इसमें पी की गति बहुत कम हो गई थी, बहुत स्लोली आ गई थी। तो क्योंकि स्लो आ गई थी इसका मतलब था वहां घनत्व कम होगा, डेंसिटी कम होगी, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना गति जो है इसके घनत्व के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, घनत्व बढ़ेगा तो स्पीड बढ़ेगी। लेकिन आपका जैसे ही बाह्य कोर आया ये वाला पोर्शन, यहां पी की गति क्या होगी, कम होगी, यानी यहां पे देखो बाह्य कोर पर पी की गति कम, बाह्य कोर पर पी की गति क्या होगी, कम होगी। कम होगी यानी दिखी वेव, लेकिन गति क्या होगी उसकी, कम होगी। तो इससे यह निष्कर्ष निकाला गया कि ये जो है, ये जो बाह्य कोर है, ये कहीं ना कहीं ठोस अवस्था में न होके किस अवस्था में है, अपने आप में दूसरी अवस्था में है, यानी कि किस अवस्था में होगा अपने आप में, लगभग लगभग वो एक प्रकार का जमी हुई टाइप की अवस्था में, हल्का सा तरल अवस्था में होगा, ठीक है, तरल अवस्था जिसको कहते हैं। जैसे ही बाह्य कोर से आप आगे बढ़े, लेहमन को क्रॉस किया, आपकी पी की गति में अचानक से वृद्धि होगी, यानी आंतरिक कोर में पी की गति में अचानक वृद्धि लिखो, आंतरिक कोर में पी की गति में अचानक वृद्धि, में अचानक वृद्धि होगी, ठीक है। अचानक वृद्धि मतलब यहां वाले पोर्शन में क्या होगी, पी की गति में अचानक से वृद्धि होगी। तो इसका यह मतलब निकाला, ब्रैकेट में लिखो कि ये जो आंतरिक कोर है वो जमी हुई अवस्था में है, जमी हुई अवस्था, जमी हुई मतलब उसका घनत्व क्या होगा, बढ़ गया होगा। इसी से तो निष्कर्ष निकाला क्योंकि प्रेशर के कारण घनत्व बढ़ा है, ठीक है, वो सब छोड़ दीजिए। अब हमारा थोड़ा पृथ्वी की आंतरिक संरचना का पूरा डायग्राम ये रहा। तो आप ध्यान देना कि जब हमने भूकंपी तरंगों का अध्ययन किया, हमने पी और एस तरंगें भेजी, गुटेनबर्ग असांतत्य यानी मेंटल के एंड तक तो क्या था मैंने पढ़ा है आपको, ठीक है, दोनों तरंगें दिखी। इससे ये निष्कर्ष निकाला कि ये पक्का कहीं ना कहीं ठोस अवस्था में, क्योंकि एस जो है केवल ठोस में चल सकता है। यहां यहां तक आपका पी और एस दिखे थे, पी व एस यहां तक, ठीक है। तो इसका मतलब था कि ये ठोस अवस्था में होंगी क्योंकि एस केवल ठोस में चल सकता है, सॉलिड में। जैसे ही उसके अंदर गए एस गायब हो गया। एस के गायब होने का मतलब वहां कंडीशन अब ठोस नहीं रही, वहां कोई और कंडीशन है और पी की गति क्या होगी, बहुत कम होगी, दिखी ही नहीं पी की गति। इसको शैडो रीजन बोलते हैं, छाया क्षेत्र। यहां कोई भी भाग नहीं दिखा आपका, पी भी दिखा तो बहुत कम कंडीशन में, बहुत कम स्पीड में दिखा। और जैसे ही हमने ये लेहमन वाले को क्रॉस करके इंटरनल में पहुंचे, इंटरनल कोर में पहुंचे, तो सडनली पी की गति में क्या होगी, वृद्धि होगी। और इससे यह पता चला अधिक प्रेशर के कारण वो जमी हुई क्या है अवस्था में। तो आपको पृथ्वी की आंतरिक संरचना ठोस, तरल और जमी हुई अवस्था, ठोस, तरल और जमी हुई अवस्था, यानी क्रस्ट और मेंटल का ऊपरी भाग ठोस, फिर हल्का सा तरल क्योंकि वहां एस तरंगे गायब होगी, पी की गति कम होगी और नीचे जमी हुई अवस्था। तो अगर आपसे ओवरऑल आपके लिए वनडे एग्जाम के लिए क्या याद रखना है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना किस अवस्था में है अगर आपसे पूछता है तो आप सीधे सीधे लिखोगे क्रस्ट किस अवस्था में पाया जाता है, ठोस, मेंटल किस अवस्था में पाया जाता है, ठोस, और बाह्य, बाह्य कोर, बाह्य कोर, ठीक है, बाह्य कोर ये किस अवस्था में पाया जाता है, तरल, और आंतरिक कोर, आंतरिक कोर, ठीक है, ये पाया जाता है आपका जमी हुई अवस्था में। क्यों होता है मैंने आपको बता दिया, ठीक है, जमी हुई अवस्था में ये क्या पाया जाएगा, पाया जाएगा। इतना ही आपको क्या रखना है, ध्यान में रखना है, बाह्य कोर तरल, आंतरिक कोर जमी हुई अवस्था में। ये था आपका भूकंप शास्त्र पे आधारित अध्ययन और भूकंपी तरंगें। मैंने भूकंप नहीं पढ़ाया, कल से जो कल की क्लास होगी अत्यधिक महत्वपूर्ण है, उसी से भूकंप ज्वालामुखी सारी चीजें समझाऊंगा। अपना ध्यान रखिए, मेहनत पे भरोसा रखिए। फिर मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you.